हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel India Study Learn में। क्या दोस्तों आपका भी स्कॉलरशिप अभी तक नहीं आया है? अगर हाँ तो दोस्तों स्कॉलरशिप नहीं आने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं। पहला कारण दोस्तों, जब आप अपने स्कॉलरशिप ऑनलाइन आवेदन किए थे उस टाइम अगर आपने स्कॉलरशिप स्टेटस चेक किए थे, स्कॉलरशिप स्टेटस चेक करने पर अगर आपका scholarship status bank account verified, district level से भी वेरीफाइड, उसके बाद दोस्तों किसी भी प्रकार का अगर आपके स्कॉलरशिप स्टेटस में सस्पेक्ट वगैरह कोई रीजन नहीं बता रहा है तो दोस्तों आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपका स्कॉलरशिप 100% मिलेगा, चाहे कुछ दिन लेट ही क्यों ना हो जाए लेकिन आपको मिलेगा। लेकिन दोस्तों अगर आपका स्कॉलरशिप स्टेटस इसके विपरीत यानी कि बैंक अकाउंट not verified या फिर दोस्तों डिस्ट्रिक्ट लेवल से अगर आपका वेरीफाई नहीं हुआ है या फिर किसी भी प्रकार का अगर आपका सस्पेक्ट बता रहा है तो दोस्तों आपको स्कॉलरशिप कहाँ से मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, तो इन्हीं सारी बातों को दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंटों में प्रॉब्लम आ रही थी, जो कि दोस्तों यूपी स्कॉलरशिप के कल्याण विभाग ने एक नोटिस जारी किया गया है। आप लोगों को एक आखिरी मौका दिया जा रहा है जिससे कि आप दोस्तों सुधार करवा सकें जो भी त्रुटि गलती हुई है। तो चलिए दोस्तों हम आपको फटाफट दिखाते हैं। तो जैसा कि दोस्तों देख पा रही है आज ही की न्यूज है, जिनका जिनका दोस्तों पहले स्कॉलरशिप स्टेटस में किसी भी प्रकार का suspect reason bank account not verified बता रहा था दोस्तों उन लोगों के लिए एक आखिरी मौका दिया जा रहा है। आप लोग दोस्तों जल्दी से सुधार करवा लें और आप लोगों का भी स्कॉलरशिप 100% मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों देखिए साफ साफ बता दिया जा रहा है, छात्रवृत्ति आवेदन में त्रुटि सुधार का एक और मौका, ये दोस्तों तीसरा मौका दिया जा रहा है। इनमें देखिए बताया जा रहा है आ, समाज कल्याण विभाग ने शिक्षण संस्थानों को अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, सामान्य वर्ग, दशमोत्तर छात्रवृत्ति एवं शुल्क आपूर्ति योजना के लाभार्थी विद्यार्थियों के आवेदन के सत्यापन और अग्रेषित करने का तीसरा अवसर दिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए बताया जा रहा है, मंत्री रामापति शास्त्री के निर्देश पर विभाग ने विद्यार्थियों को ऑनलाइन आवेदन में त्रुटि सुधार करने और जिला स्तरीय समितियों का उनके आवेदन पत्रों के सत्यापन व छात्रवृत्ति स्वीकृति के लिए तीसरा कार्यक्रम जारी किया गया। यानी दोस्तों आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल से अगर वेरीफाई नहीं हुआ है तो उन्हीं लोगों के बारे में बताया जा रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए बताया जा रहा है लाभार्थी विद्यार्थियों के खाते में 20 मार्च, दोस्तों देख पा रहे हैं 20 मार्च को, तो दोस्तों देख पा रहे हैं देखिए 20 मार्च को दोस्तों बताया जा रहा है जिनका जिनका नहीं आया वे सुधार कर लेंगे, उनका दोस्तों 20 मार्च को छात्रवृत्ति और शुल्क प्रतिपूर्ति की राशि जमा हो जाएगी। तो दोस्तों देख पा रहे हैं इस तरीके से बताया जा रहा है। उनके बाद दोस्तों यहाँ पे बताया जा रहा है विभाग के प्रमुख सचिव मनोज कुमार के अनुसार शिक्षण संस्थान 3 से 5 फरवरी तक विद्यार्थियों के विवरण का सत्यापन कर उनके अग्रेषित करेंगे। 11 से 16 फरवरी उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बताया जा रहा है 16 फरवरी तक संदेहास्पद डाटा को कारणों सहित विद्यार्थी संस्था और कल्याण अधिकारियों के लॉगिन पर प्रदर्शित किया जाएगा। यानी ये दोस्तों ये नया डेट जारी किया गया है। उनके बाद दोस्तों बताया जा रहा है 11 से 16 फरवरी के बीच ऑनलाइन आवेदनों में की गई त्रुटियों को ठीक कर आवश्यक दस्तावेज शिक्षण संस्थान में जमा किए जाएंगे। शिक्षण संस्थान 12 से 22 फरवरी के बीच विद्यार्थियों के ऑनलाइन आवेदन की हार्ड कॉपी और दस्तावेजों का संस्था के रिकॉर्ड से मिलान करेंगे। उसके बाद दोस्तों बताया जा रहा है इस दौरान पुनः ऑनलाइन आवेदन प्राप्त कर और सत्यापित कर उसे अग्रेषित किया जाएगा। 20 मार्च तक जिले के कोषागार से ई पेमेंट के तहत ई पेमेंट के तहत विद्यार्थियों के बैंक खाते में छात्रवृत्ति और शुल्क आपूर्ति राशि जमा की जाएगी। तो दोस्तों देख पा रहे इस तरीके से बताया जा रहा है। तो ठीक है दोस्तों, जिनका जिनका पहले स्कॉलरशिप स्टेटस यानी कि त्रुटि बता रहा था, district verify, bank account not verified बता रहा था, दोस्तों आप लोगों को एक आखिरी मौका दिया जा रहा है। आप लोग दोस्तों जल्दी से सुधार कर लीजिए, आपका जो स्कॉलरशिप वाला राशि है वो 20 मार्च को खाते में जमा हो जाएगी। तो दोस्तों देख पाए छात्रवृत्ति व शुल्क प्रवृत्ति राशि 20 मार्च को आपके अकाउंट में चली जाएगी। और जिनका पहले से ही status, scholarship status, bank account verified यानी सब कुछ आपका करेक्ट बता रहा है, किसी भी प्रकार का सस्पेक्ट नहीं है, तो आपको बिल्कुल नहीं घबराना, आपका स्कॉलरशिप 100% मिलेगा। भले ही कम मिला हो तो दोस्तों आपको फिर से दोबारा से मिलेगा। दोस्तों ये थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों को देनी थी। I hope ये छोटा सा वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। थोड़ी बहुत भी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुपों में फटाफट इस वीडियो को फैला दीजिएगा ताकि उन लोगों को भी मालूम चल सके। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।